स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पर। तो आज क्लास 10 के भौतिक विज्ञान अभ्यास एक में हम लोग पढ़ेंगे, सिद्ध कीजिए ए एन डब्ल्यू गुणे डब्ल्यू एन जी गुणे जी एन ए बराबर क्या होता है एक। मतलब ए एन डब्ल्यू का मतलब हो गया हवा के सापेक्ष पानी का अपवर्तनांक और पानी के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, कांच के सापेक्ष हवा के अपवर्तनांक का गुणनफल एक होता है, सिद्ध करना है। तो यहाँ पर तीन माध्यम है। तो पहला माध्यम हवा है, यहाँ ऊपर जो देख रहे हैं हवा है, और यह जो पानी है, और नीचे जो देख रहे हैं कांच है। तो यहाँ तीन माध्यम है और यहाँ नीचे देखेंगे पुनः हवा है, तो मतलब यहाँ पर टोटल माध्यम तीन है। तो हवा ऊपर भी है, हवा नीचे भी है, तो इसको एक माध्यम मानेंगे। यह दूसरा माध्यम है, तीसरा माध्यम, तीन माध्यम है और तीनों माध्यम के द्वारा यह सूत्र को सिद्ध करना है। तो कैसे सिद्ध होगा, आप सभी विद्यार्थी एक एक लाइन अच्छे से समझिएगा। जहां नहीं समझ में आएगा वहां तुरंत आप सभी विद्यार्थी कमेंट जरूर कीजिए। तो यहाँ पे जब प्रकाश की किरण जब यहाँ पे सतह पर आया है तो यह क्या हुआ है, अपने मार्ग से विक्षेपित हो गया है, पुनः यहाँ से विक्षेपित हो गया है, पुनः यहाँ करके यहाँ से विक्षेपित हो गया है। तो यहाँ पर तीन जो है अभिलंब है, यहाँ पर भी अभिलंब और यहाँ पर भी अभिलंब और यहाँ पर भी अभिलंब है। तो यहाँ पे लिखेंगे जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से जब दूसरे माध्यम में जाती हैं तो अपने मार्ग से क्या होती हैं, विक्षेपित हो जाती हैं। तो आप सभी विद्यार्थी से नोट कर लीजिए कि जब प्रकाश के किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती हैं तो अपने मार्ग से विक्षेपित हो जाती हैं। विक्षेपित मतलब मुड़ जाना, मतलब यहाँ पर और यहाँ पर देख रहे हैं मुड़ गया है किरण, तो यह जो है विक्षेपित हो जाती हैं। तो अब यहाँ पे जो है दो माध्यम का प्रयोग करेंगे, जैसे हवा और क्या है पानी के बीच में पहले चलेंगे, उसके बाद से पानी और कांच के बीच में चलेंगे, और कांच जो है हवा के बीच में चलेंगे। ए का मतलब एयर, एयर माने हवा होता है, वाटर माने पानी होता है, ग्लास माने कांच होता है। तो अब यह दो माध्यम का प्रयोग करेंगे। इसके बीच में जो है आई वन है और यहाँ देखेंगे आर वन है। ध्यान दीजिएगा यहाँ बीच में जो कोण बना है आर वन है और ऊपर क्या है आई वन है। पुनः जो है यहाँ पे देखेंगे आर वन है, यहाँ are to है और are to है और ये क्या है I one है। तो यह जो कोण को आप सभी विद्यार्थी से अपने ध्यान से अपने कॉपी में बना लीजिएगा, I one R one, R one R two, R two I one, यह कोण जो है बना हुआ है। तो आप सभी विद्यार्थी से बना करके अब उसके बाद से आप सभी विद्यार्थी इसके बीच में आप पहले चलेंगे। तो यहाँ लिखेंगे हवा, हवा तथा पानी के बीच में, हवा तथा पानी के बीच में, बीच में आपतन कोण, बीच में क्या? आपतन। तो आपतन कोण क्या है? तो आपतन कोण को याद रखेंगे, इसमें आपतन कोण जो है ऊपर को आपतन कोण कहेंगे, I one है। क्या है? I one तथा अपवर्तन कोण, तथा क्या लिखेंगे? अपवर्तन कोण, अपवर्तन कोण। अब यहाँ देखेंगे अपवर्तन कोण क्या है? आर वन है। क्या है? आर वन. यहाँ लिखेंगे अपवर्तन कोण आर वन है तो, है तो लिखने के बाद से अब यहाँ लिखेंगे स्नेल का नियम। तो स्नेल का नियम क्या है? स्नेल का नियम। तो स्नेल का नियम आप सभी विद्यार्थी पढ़े होंगे कि आपतन कोण का जया और अपवर्तन कोण का जया का अनुपात एक क्या होता है? नियतांक होता है। तो आपतन कोण का जया मतलब क्या हो जाएगा? तो यहाँ लिखेंगे साइन I one, यह आपतन कोण हो गया जया साइन are to, मतलब यह साइन I one यह आर वन है, यह आपतन कोण और यह जो है अपवर्तन कोण। यहाँ आपतन कोण क्या है? I one है। अपवर्तन कोण क्या है? आर वन है। तो साइन I one बटा साइन आर वन बराबर हो जाएगा। और माध्यम क्या क्या लिए हैं? तो माध्यम हवा और क्या है? पानी है। तो हवा पानी है तो इसलिए लिखेंगे यहाँ पर ए एन डब्लू। अब यह बन गया समीकरण नंबर एक। तो समीकरण एक आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे। यहाँ वन एन टू होता है तो वन एन टू का मतलब पहला माध्यम हवा है और दूसरा माध्यम क्या है? पानी है। तो अब यहाँ पे जो है हवा पानी जो है आप माध्यम प्रयोग कर चुके हैं। अब पानी कांच के बीच में चलेंगे। तो अब यहाँ नीचे लिखेंगे कि पानी तथा कांच के बीच में, पानी तथा या जल भी लिख सकते हैं, पानी तथा कांच के बीच, कांच के बीच आपतन कोण, आपतन कोण। तो आपतन कोण यहाँ पे क्या है? तो यहाँ पर ध्यान देंगे, ऊपर देखिए आर वन, इसके बीच में जो कोण बना है ऊपर, तो यहाँ का लिखेंगे आर वन तथा अपवर्तन कोण, अपवर्तन कोण। तो अपवर्तन कोण क्या है? तो अपवर्तन कोण जो है are to है। अब यहाँ पर are to, यह आर वन हो गया और यह are to है, are to है तो अब यहाँ पे है तो अब लिखेंगे स्नेल का नियम। तो यह जो कोण को ध्यान दीजिएगा, यहाँ आर वन और यहाँ क्या है are to है, इसके बीच में हम लोग प्रयोग किए हैं। ऊपर आर वन लिख लीजिएगा, नीचे are to लिख लीजिएगा। तो अब जो है स्नेल का अब यहाँ नियम लागू करेंगे, तो यहाँ लिख लेंगे स्नेल का नियम। तो स्नेल का नियम यहाँ पे क्या बनेगा, तो स्नेल का नियम जो है, नियम आपको याद रखना है कि आपतन कोण का जया। तो यहाँ आपतन कोण क्या है, आर वन है, तो आपतन कोण हमेशा ऊपर लिखा जाता है, तो साइन आर वन हो जाएगा, बटा हो जाएगा, साइन हो जाएगा, are to हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। और माध्यम किसके किसके बीच में है, तो पानी और कांच है, तो पानी को किससे दिखाएंगे, डब्लू से, एन और कांच है, मतलब हवा, पानी और कांच के बीच में हम लोग प्रयोग किए हैं। तो यह बन गया समीकरण नंबर दो हो गया। अब लास्ट जो माध्यम है, लास्ट माध्यम क्या है, अब चित्र से समझ लेंगे। तो लास्ट माध्यम है कांच और हवा के बीच में, यहाँ ऊपर are to है और यहाँ नीचे I one है। तो यह कोण और यह कोण जो है याद रखिएगा शीर्षाभिमुख कोण के अंतर्गत जो है बराबर है। तो यहाँ लिख लेंगे अब किसके किसके बीच में हम लिखेंगे, तो यहाँ लिखेंगे कांच, कांच तथा कांच तथा हवा के बीच में, हवा के बीच, हवा के बीच आपतन कोण, बीच लिख देंगे आपतन कोण। आपतन कोण इसमें क्या है, तो चित्र में आप सभी विद्यार्थी बना लिए होंगे। तो आपतन कोण जो है are to है, और अपवर्तन कोण क्या है, अपवर्तन कोण यहाँ लिख लेंगे, अपवर्तन कोण इसमें क्या है, I one है, तो यहाँ लिख लेंगे I one है। तो अब यहाँ है तो लिखने के बाद से पुनः जो है स्नेल का नियम लागू करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे स्नेल का नियम। तो स्नेल का जो है नियम हो जाएगा। तो स्नेल का नियम क्या है, तो स्नेल का नियम आपसे विद्यार्थी जान चुके होंगे कि आपतन कोण हमेशा क्या होता है, ऊपर रहता है। यहाँ आपतन कोण लिख लीजिएगा, आपतन कोण। तो यहाँ साइन क्या हो जाएगा, are to हो जाएगा, बटा जो है साइन जो है क्या बनेगा, I one हो जाएगा। यह आपतन कोण है और यह क्या है, अपवर्तन कोण है। किसके किसके बीच में है, तो हवा, कांच और हवा के बीच में है। तो कांच को किससे प्रदर्शित करेंगे, जी से, एन हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। समीकरण नंबर क्या बन जाएगा, तीन बन गया। तो यह जो है कांच और हवा के बीच में जो है समीकरण बना। तो तीन समीकरण जो है बना है, समीकरण एक और समीकरण दो, समीकरण तीन को ध्यान से देख लीजिए और तीनों को जो है आपस में गुणा करेंगे। समीकरण एक जो है यहाँ पे है, समीकरण दो, समीकरण तीन। अब तीनों समीकरण को आपस में क्या कर लेंगे, गुणा कर लेंगे। तो यहाँ नीचे लिखेंगे कि समीकरण समीकरण एक, दो तथा तथा तीन को आपस में को आपस में गुणा करने पर, आपस में क्या करेंगे, आपस में गुणा करने पर, तो आपस में हम लोग गुणा कर लेंगे। तो गुणा करने पर, तो आपस में गुणा कैसे होगा, तो यहाँ पे जो गुणा ध्यान देंगे, जैसे समीकरण एक का जो मान निकला है, एक का, दो का, तीन का पहले गुणा हो जाएगा और इसके बाद से बराबर का एक पास गुणा कर लेंगे। तो समीकरण एक क्या है, तो समीकरण एक जो है साइन जो है I one बटा क्या है साइन आर वन है, गुणे हो जाएगा साइन। अब यहाँ समीकरण दो क्या है, आर वन है, साइन जो है क्या है are to है, गुणे साइन जो है यहाँ पे क्या है are to है, तो साइन क्या है I one है। यह जो है समीकरण एक है, समीकरण दो है और समीकरण तीन है। और समीकरण एक इसमें क्या हो जाएगा, तो A N W W N G गुणे जी एन ए, यह तीन जो है समीकरण एक, पहला समीकरण, समीकरण दूसरा और समीकरण तीसरा। तो ये तीनों समीकरण को आपस में क्या कर लिए हैं, गुणा कर लिए हैं। गुणा करने पे क्या होगा कि यहाँ पे जब देखेंगे तो साइन I one से I one cut जाएगा, are to से साइन are to से are to cut जाएगा, आर वन से आर वन कट जाएगा, यह पूरा मान जो है कट जाएगा। कटने के बाद यहाँ क्या बचेगा, तो यहाँ सब सब कट जाएगा तो एक बचेगा, बराबर हो गया। और यहाँ क्या बचेगा, तो A N W W N G G N A, यह जो है सूत्र जो आ गया। तो इसको या करके लिख सकते हैं, मतलब इसको आगे लिख सकते हैं, तो एक लाइन और भी आप बढ़ा सकते हैं। तो अब यहाँ लिख लेंगे या, और या लिखने के बाद से अब यहाँ इसको लिख लेंगे A N W W N G W N G गुणे जी एन ए बराबर क्या होता है, एक होता है। तो इस सूत्र को आप सभी विद्यार्थी याद रखिएगा। तो यह सूत्र का निगमन बहुत ही आसान था, बस आपका ध्यान देना है कि आपतन कोण और अपवर्तन कोण, बस इस पे ध्यान देना है आपको चित्र पे। यहाँ I one है या आर वन है, यहाँ आर वन है are to है, are to है या I one है, इसको आपको ध्यान देना है। और इसी सूत्र से, इसी चित्र के माध्यम से यहाँ पे जो है आपतन कोण अपवर्तन कोण को लिख करके स्नेल का नियम का प्रयोग किया गया है और जा करके लास्ट में जो है सूत्र का निगमन हो गया है। अब इस सूत्र के सहायता से और भी आगे सूत्र बना सकते हैं। तो अब हम लोग विशेष में समझेंगे। तो अब हम लोग विशेष में ध्यान देंगे। विशेष जो है अब इसी के सहायता से न्यूमेरिकल को हल किया जाएगा। तो विशेष क्या है, जैसे तीन माध्यम है, हवा है, पानी है और क्या है, कांच है। एयर है, एयर माने हवा, वाटर माने पानी, ग्लास माने कांच है। तो अगर ए एन डब्लू का सूत्र बनाना है तीनों माध्यम का प्रयोग करके, ए एन डब्लू या डब्लू एन जी या जी एन ए का सूत्र बनाना है तो कैसे सूत्र बनेगा, सूत्र बनाने का नियम क्या है। तो सबसे पहले ध्यान देंगे, इसमें हवा है, पानी है, क्या नहीं है, तो ग्लास नहीं है, इसमें ग्लास नहीं है, याद रखेंगे क्या नहीं है, ग्लास नहीं है। और इसमें देखेंगे पानी है और क्या है, ग्लास है, हवा नहीं है। इसमें क्या है, ग्लास है, हवा है, पानी नहीं है। तो बस जो नहीं है इसी पे आपको ध्यान देना है। तो जैसे यहाँ पर क्या नहीं है, तो आपको ग्लास नहीं मतलब कांच नहीं है, तो कांच नहीं तो यहाँ पे पहले जी लिख लीजिएगा, एन बटा कर लीजिएगा जी एन। ध्यान दीजिए जो नहीं रहेगा पहले जी एन जी एन लिख लीजिएगा। इसके बाद से लास्ट में ध्यान दीजिए ये क्या है, डब्लू। लास्ट में ध्यान दीजिए, ला, लास्ट वाला जो है ऊपर लिखना है, यहाँ डब्लू हो जाएगा और यह ए है तो यहाँ ए हो जाएगा। कैसे बनाया गया एक बार और ध्यान देंगे। इसमें देखेंगे क्या नहीं है, तो कांच जो है नहीं है, तो कांच के लिखेंगे जी एन और यहाँ जी एन लिख लीजिए। इसके बाद से डब्लू जो है यहाँ पे डब्लू, नीचे आपका ए हो जाएगा। इसी प्रकार इसको बनाना है तो कैसे बनेगा, यहाँ पानी है और क्या है, कांच है, हवा नहीं है, तो हवा नहीं है तो क्या लिखेंगे, ए एन बटा ए एन, पहले बना लीजिए। उसके बाद से क्या होगा, यह जी जो है यहाँ पे लास्ट में जो दूसरा पद देखेंगे जी, तो यहाँ लिखेंगे जी और ये डब्लू है तो यहाँ डब्लू हो जाएगा। कितना आसान है, बस बनाना है, कैसे बनाना है आपको सीखना है। कितना आसान सूत्र है, इसी सूत्र के सहायता से न्यूमेरिकल को हल किया जाएगा। अब लास्ट सूत्र कैसे बनेगा, इसमें देखेंगे क्या है, हवा, कांच है, हवा है, क्या नहीं है, पानी नहीं है। तो पानी नहीं है तो क्या लिखेंगे पहले डब्लू एन और यहाँ लिखेंगे डब्लू एन। यह क्या है, ए, हवा मतलब हवा हो जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा, ग्लास हो जाएगा। तो सूत्र बनाना आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे। इस सूत्र को आप लोग तैयार रखिएगा क्योंकि इसी सूत्र के सहायता से कल जो है न्यूमेरिकल बताया जाएगा। तो यह तीनों सूत्र को आप लोग याद रखे रहिएगा। तो आज का पढ़ाई कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बहुत से विद्यार्थी कमेंट किए थे कि सर आपका जो वीडियो का नोटिफिकेशन मतलब मैसेज हमारे मोबाइल पे नहीं आ रहा है, तो आप सभी विद्यार्थी जब घंटी को ओके करेंगे तो उसमें तीन ऑप्शन आता है। ऑल वाला ऑप्शन, पहला वाला ऑप्शन को ओके कर लीजिएगा, जिससे कोई भी वीडियो को अपलोड किया जाए तो उसका मैसेज जो है तुरंत आपके पास पहुंच जाए। तो आज का पढ़ाई इतना ही, तो कल मिलते हैं। तो तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।